नमस्कार किसान भाइयों, इस वीडियो में आपको मटर की खेती कैसे की जाती है बिल्कुल वैज्ञानिक द्वारा रिसर्च की गई विधि बताई जाएगी। अगर ये पॉइंट जो आपको बताया जा रहा है ये अपनाकर अगर आप मटर की खेती करते हैं तो आपका मटर जो है सबसे अधिक उत्पादन देगी, साथ ही जल्द आपका मटर तैयार भी होगी और अधिक से अधिक उत्पादन भी आपको मिलेगी। तो इस वीडियो को पूरा देखें और चलिए वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जो हमारा दस पॉइंट है उसमें से पहला पॉइंट है उपयुक्त मिट्टी, दूसरा उपयुक्त जलवायु, तीसरा उपयुक्त तापमान, चौथा जो पॉइंट है मटर की कौन सी वैरायटी लगाए जो ज़्यादा उत्पादन देती है, पांचवी पॉइंट है खेत की तैयारी कैसे करें, छठी पॉइंट है सिंचाई कितनी बार करें, उसके बाद खरपतवार नियंत्रण कैसे करें, रोग नियंत्रण कैसे करें, उत्पादन कैसे बढ़ाए, ये सभी जानकारी। तो पहले उपयुक्त मिट्टी की अगर बात किया जाए तो मटर खेती आप किसी मिट्टी में कर सकते हैं, लेकिन बलुई दोमट मिट्टी में अगर आप इसकी खेती करते हैं तो ज़्यादातर उत्पादन आपको अच्छी मिलेगी। तो अगर बलुई दोमट मिट्टी खेत है तो वहाँ पर ही आप मटर की खेती करें, अन्यथा किसी भी मिट्टी में आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे जिस मिट्टी में आप इसकी खेती कर रहे हैं उसकी पीएच मान कितना होना चाहिए। तो उसके पीएच मान छः से साढ़े सात के बीच होना चाहिए अगर आप मटर की खेती कर रहे हैं तो। उपयुक्त जलवायु की अगर बात करें तो मटर की खेती करने के लिए समशीतोष्ण और उष्णकटिबंधीय जलवायु मटर की खेती के लिए अच्छी मानी जाती है। भारत में इसकी खेती रबी के मौसम में की जाती है क्योंकि ठंडी जलवायु में इसके पौधे अच्छी से वृद्धि करते हैं तथा सर्दियों में गिरने वाला जो पाला होता है उसको ये आसानी से सहन कर लेता है। इसका फसल पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है चाहे वो कितना भी ठंडा हो। किसान भाइयों, अब जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है मटर की उन्नत किस्में। अगर आप अच्छी वैरायटी लगाएंगे तभी आप ज़्यादा उत्पादन ले पाएंगे और अच्छी वैरायटी ऐसी लगाए जिसमें रोग प्रतिरोध हो, रोग लगने की संभावना न हो। तो मैं ऐसे ही आपको कुछ वैरायटी बताऊंगा। तो पहले नंबर पर जो वैरायटी आती है वो है आरकेएल। यह जो वैरायटी है मटर के, इसको तैयार होने में आपको 55 से 60 दिन का समय लग जाता है। इसका पौधा अधिकतम डेढ़ फीट तक उगता है, जिसके बीज झुर्रीदार होते हैं। मटर की यह जो वैरायटी है हरी फलियां और पैदावार के लिए उगाई जाती है। इसकी एक फली में लगभग आपको छः से आठ दाना देखने को मिल जाएगा किसान भाइयों। उसके बाद जो वैरायटी है लिंकन, इस वैरायटी की अगर बात करें ये इसकी फसल अवधि कितने दिन की, ये कितने दिन में होगी तैयार, तो ये थोड़ा ज़्यादा समय लेती है। ये 80 से 90 दिन में आपको तैयार हो जाएगी। मटर की यह जो वैरायटी है पौधे पर लगने वाली फलियां हरी और सिरे की ऊपरी सतह से मुड़ी हुई होती है। इसकी एक फली में आपको 8 से 10 दाने प्राप्त हो जाएगी, जो स्वाद में काफ़ी मीठा होता है। यह वैरायटी की बात करें तो यह ज़्यादातर पहाड़ी इलाकों में लगाया जाता है। उसके बाद जो वैरायटी है बोनविले, मटर की यह वैरायटी आपको 60 से 70 दिन में तैयार होगी। इसमें निकलने वाला पौधा आकार जो होता है सामान्य होता है, न ज़्यादा बड़ा होता है और न छोटा। इसमें हल्के हरे रंग की फलियां होती है जो कि गहरे डार्क होते हैं। यह बीज स्वाद में मीठे होते हैं। बोने वाली किस्म के अगर बात करें इस वैरायटी का प्रति हेक्टेयर उत्पादन, ये लगभग आपको 100 से 120 क्विंटल की पैदावार दे देते हैं।
और वही जिसके पके हुए दाने की बात करें तो 12 से 15 क्विंटल पके हुई दाना आपको मिल जाएगी इस वैरायटी का। उसके बाद है पंजाब 89, पूसा प्रभात, पंत एक ये सभी वैरायटी आपको 70 क्विंटल हरा दाना आपको उत्पादन दे देगी, लेकिन ये 125 से 130 दिन का समय लग जाएगा इसमें। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे मटर की खेत की तैयारी कैसे करें। अगर पौधे की अच्छी विकास करनी है, अच्छी ग्रोथ करनी है तो खेत की तैयारी सही से करना होगा और खेत की तैयारी करते समय सही खाद एवं उर्वरक और सही मात्रा में देना अति आवश्यक है। तो खाद एवं उर्वरक की भी बात करेंगे तो खेत की तैयारी सबसे पहले अगर बात की जाए तो आपको दो से तीन जुताई करवा देनी है। उसके बाद क्या करना है, आपको कुछ दिनों के लिए खुला छोड़ देना है, धूप लगने देना है। मिट्टी जब आपका पूरी तरीके से सूख जाए उसके बाद आपको क्या करना है, इसमें सड़ी हुई गोबर की खाद डाल देनी है। डालने के बाद आपको पलेवे कर देना है और पलेवे करने के बाद जब आपका मिट्टी फिर से सूखी हल्की दिखाई देने लगे तो आपको एक बार रोटेवेटर से जुताई करके मिट्टी को भुरभुरी बना लेनी है और खेत को समतल करके आपका खेत हो जाएगा बिल्कुल तरीके से तैयार। अब बात करेंगे इसमें खाद की मात्रा। तो इसमें खाद की मात्रा की बात करें तो आपको वही प्राकृतिक खाद के रूप में गोबर की खाद दिए हैं। इसके अतिरिक्त आपको बीज रोपाई के दौरान 25 केजी यूरिया की मात्रा प्रति हेक्टेयर के हिसाब से सिंचाई के साथ आपको देना होगा किसान भाइयों। उसके बाद अगर बात करें मटर की बीज की रोपाई का सही समय और तरीका, मटर की बीज रोपाई बीज रूप में की जाती है। एक हेक्टेयर खेत में तकरीबन 80 से 100 केजी बीजों की आवश्यकता पड़ जाती है आपको। इनके बीज खेत में लगने से पहले आपको क्या करना है, राइजोबियम की उचित मात्रा आपको डाल लेने हैं और उससे बीज को उपचारित कर लेना है। इसके अतिरिक्त आप थीरम या कार्बन डीजम से भी मिट्टी को भी उपचारित कर सकते हैं। मटर की बीज रोपाई के लिए आपको ड्रिल विधि का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादातर काफ़ी बढ़िया उत्पादन मिलेगी और अच्छा भी रहेगा। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं मटर के पौधे में सिंचाई। तो मटर के पौधे को नम भूमि की जरूरत होती है। इसके लिए बीज रोपाई के तुरंत बाद इसके पौधे की रोपाई कर दी जाती है। इसके बीज नम भूमि में अच्छे से अंकुरित होते हैं। मटर के पौधे की पहली सिंचाई के बाद आपको दूसरी सिंचाई 15 से 20 दिन के अंतराल में करना है। उसके बाद सिंचाई 20 दिन के बाद आपको करते रहना है। किसान भाइयों, बात कर लेते हैं मटर के पौधे में खरपतवार नियंत्रण। तो मटर के पौधे पर खरपतवार नियंत्रण के लिए रासायनिक विधि का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए बीज रोपाई के बाद आपको ल्यूरान की उचित मात्रा छिड़काव कर देना है खेत में। इसके अलावा यदि आप प्राकृतिक विधि का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बीज रोपाई के तकरीबन 25 दिन बाद आपको गुड़ाई खरपतवार निकालने के लिए करना है लेबर मजदूर को लगाकर। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं मटर की खेती। और जो हमारा सबसे लास्ट पॉइंट है वो है मटर के पौधे में लगने वाले रोग एवं उनकी रोकथाम। तो रतुआ रोग लग जाती है मटर में काफ़ी ज़्यादातर। इस रोग को लग जाने से पत्तियों पर पीले रंग की फफोकी दिखाई देने लगते हैं। इसकी अगर बात करें इस रोग से बचाव के लिए आपको क्या करना है, नीम के तेल या काढ़े का छिड़काव कर देना है। तो ये रही मटर की खेती की जानकारी। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक जय भारत, वंदे मातरम, जय जवान जय किसान। इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।